तो फ्रेंड्स, ठंडी कैसी है? बहुत ठंडी यहाँ पे तो लग रही है राजकोट में। तो आपके यहाँ कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके बताना। हाँ फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? नमस्ते। फ्रेंड्स, आज हम इस साड़ी का रीयूज़ करने वाले हैं। तो इसमें से लेस और फॉल जो होता है वो निकालेंगे सबसे पहले। तो मुझे आई थी कमेंट साड़ी में से एक साथ ऑर्गेनाइज़र कैसे बनाते हैं। तो cloth organiser हम बना रहे हैं और अलग-अलग साइज़ के बनाएंगे, लेकिन फटाफट से एक साथ कैसे बना सकते हैं वो आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। साथ ही में हमारी जो अलमीरा है उसमें कपड़े सेट करने के लिए बहुत ही अच्छी यह, यह आइडिया है। तो सबसे पहले आप सबको क्या करना है, यहाँ पे इसकी लंबाई और चौड़ाई तय करनी है, आपको डिसाइड करना है कितना बड़ा रखना है। तो मैंने यहाँ पे देखिए जितनी भी साड़ी का पन्ना बोलते हैं ना, वो जितना था उतना ही रखा और चौड़ाई मैंने डिसाइड की। मैं आपको सारा नाप बताऊंगी, लेकिन पहले हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो पहला कपड़ा हमने कट किया है उससे थोड़ा ये बड़ा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। आप यहाँ पे साड़ी में से एक साइज़ के बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र भी बना सकते हैं, ऐसा नहीं है। और मैंने इतने बड़े-बड़े ये ऑर्गेनाइज़र आपको बना के सिखाए हैं, फिर भी इस साड़ी में से कपड़ा बचा है। देखिए सारे तीन पार्ट्स मैंने कट किए हैं, उसी के नाप से फॉर्म नॉन वन कट किया है। ट्वेंटी इंचेस इसकी चौड़ाई है और इसमें सारे थोड़े-थोड़े मोटे हैं, मतलब ट्वेंटी इंचेस ये छोटा पार्ट है सबसे, उससे सारे जो दो पार्ट हमने कट किए हैं वो बड़े-बड़े से। ऐसे एक सिलाई हमने लगाई और यहाँ पे एक सीधी सी सिलाई लगाएंगे। तो मैंने कितनी बार आप सबको quilt करना तो सिखाया ही है। तो आपको इस तरीके से एक लाइन करनी है, फिर थोड़ी सी जगह, जितनी भी जगह छोड़नी है उस हिसाब से जगह छोड़े और सीधी सीधी लाइनें कर सकते हैं। फिर बॉक्स भी इसमें बना सकते हैं, बिल्कुल भी इस मेथड से सलवटें नहीं आएंगी। देखिए यहाँ पे हमने सीधी सीधी लाइनें कर ली, थ्री पार्ट हमने एक साथ रेडी कर ली। यहाँ से देखिए ये मैं आपको लंबाई बता दूँ फोर्टी फोर इंचेस है और यहाँ से है ये नाइनटीन इंचेस। उसके बाद ये जो पार्ट है वो ट्वेंटी थ्री इंचेस है और लंबाई सेम है। एक ही पार्ट है जो छोटा है जिसमें मैंने एक बॉर्डर जितना कट किया है, थर्टी एट इंचेस है और इसकी लंबाई है ट्वेंटी सिक्स इंचेस। तो अब मैंने क्या किया है, यहाँ पे दोनों साइड से आपको फिफ्टीन इंचेस पे मार्किंग करनी है। ऐसे यहाँ पे मैं आपको फिफ्टीन इंचेस पे मार्किंग कर रही हूँ कुछ इस तरीके से। ये बहुत बड़ी साइज़ है इसलिए मैं नीचे दिखा रही हूँ आपको। यहाँ से हमने ये जो मार्किंग की है उसे मिलाते हुए लाइन खींच लीजिए।
ऐसे ही हम यहाँ पे भी लाइन खींचेंगे। फिफ्टीन इंचेस पे ही आपको मार्किंग करनी है ऐसे। तो जो हमारा तीनों पार्ट है उसमें आपको यही करना है कि डिसाइड आप यहाँ पे कर सकते हैं कि बॉर्डर कितना लेना है, ऊपर का पार्ट नीचे का पार्ट कितना रखना। सेंटर में आ रहा है एट इंचेस, तो मतलब अब ये जो फिफ्टीन इंचेस का मार्किंग है वहाँ से ऐसे मेजर टेप से राउंड में नाप लेते जाइए। अब देखिए नाप कितना आया, fifty five point five inches. तो हमें बॉर्डर उतना ही लेना है जितना नाप आया है और सेंटर का टेन इंचेस है उतना आपको fifty five point five by ten inches का बॉर्डर लेना है। यहाँ पे ये देखिए ये दूसरा पार्ट है जिसमें भी हमने टेन इंचेस रखा है सेंटर में। अब हम यहाँ पे ऐसे नाप लेंगे कि इसका कितना आ रहा है, क्योंकि सबकी चौड़ाई अलग-अलग है, इसीलिए तो सबके बॉर्डर अलग-अलग नाप से निकलेंगे। तो यहाँ पे ये हो रहा है फिफ्टी फोर इंचेस इसका राउंड का। अब हम ये दूसरे का भी ऐसे ही करेंगे। तो तीन बॉर्डर हमने कट किए हैं, फिफ्टी फोर इंचेस का, fifty five point five inches का। तो यहाँ पे देखिए ये, ये है नाइन इंचेस का बॉर्डर, जिसमें हम one inches, one point five inches की जगह छोड़ते हुए कट लगाएंगे। एक जो पार्ट था जिसमें नाइन इंचेस आ रहा था सेंटर में, तो अब कट किया। अब हमने यहाँ पे जिप अटैच करनी है, जितनी भी बॉर्डर की लंबाई है उस हिसाब से आपको जिप कट करनी है। तीनों की एक साथ हमने कट कर ली है जिप। इसे हम स्टिच करके सारे पार्ट में एक साइड जोड़ेंगे, फिर हम टॉप स्टिच करेंगे। अब एक साथ ही हमारा टॉप स्टिच हो जाएगा। अब ऊपर का जो पार्ट है उसे हम अटैच करेंगे। यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ इसलिए थोड़ी सी देर लग रही है, लेकिन फटाफट से हो जाता है। अगर एक ही जगह पे आप बनाते ही जाते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम, आप दस ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे तो भी नहीं लगेगा। अब हम ऊपर का पार्ट ऐसे अटैच करेंगे, एक साथ ही सारे स्ट्रिप हम अटैच कर लेंगे। सिर्फ आपको देखना है जो बॉर्डर जिसका है ऊपर का पार्ट वही अटैच करें। अब टॉप स्टिच भी हो गई। अब हम बेल्ट लगा लेंगे। ये जो मेन पार्ट बड़े-बड़े से हैं उसके ट्वेल्व इंचेस के सारे बेल्ट हमने एक ही साथ कट किए। सेंटर में जितनी भी जगह रखनी है रख के बेल्ट अटैच कर लीजिए। अब आएगा तीनों पार्ट में बेल्ट अटैच हो चुके हैं। तो ऐसे आप दस पार्ट बनाए ना तो एक साथ ऐसे ही काम करते जाए। अब हम यहाँ पे सेंटर में देखिए ये बॉर्डर इसका है, छोटे पार्ट से हम स्टार्ट करेंगे। तो इसे ऐसे रखिए सेंटर में, यहाँ पे स्टिच करें और सामने की साइड भी आपको स्टिच कर लेना है। तो ये जो पार्ट है वो सारे पार्ट में मैंने एक ही साथ लगा दिया। देखिए अब यहाँ तक आपको स्टिच करना है। ये ये देखिए तीनों पार्ट हमारे, किसका बॉर्डर है वो आपको पता होना चाहिए, कौन से पार्ट का बॉर्डर किस चीज़ का है। यहाँ से आप पकड़िए, यहाँ से स्टार्ट करें, कॉर्नर तक आए, फिर यहाँ पे घुमाते हुए यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच करें और सामने की साइड भी सेम तरीके से स्टिच करना है। इसीलिए हमने देखिए सारे में स्टिच कर लिया है। और इस ऑर्गेनाइज़र में अलग से आपको पाइपिंग जोड़ने की ज़रूरत नहीं, तीनों पार्ट रेडी है। अब इसे सीधे करें और मैं आपको बताती हूँ एक ट्रिक जिससे आपको अलग से बिल्कुल पाइपिंग भी नहीं जोड़नी पड़ेगी और कवर सिलाई भी हो गई हो जाएगी। अभी आप देख सकते हैं कितना बड़ा है। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ रेड हार्ट कमेंट में ज़रूर से करना। तो यहाँ पे हम हाफ इंच इसकी जगह ऊपर स्टिच करते जाएंगे। यहाँ पे जो किनारी है उसे दबाते हुए स्टिच करना है। देखिए तीनों ने हमें सीधा किया, अब मैं किनारी भी हमने लगा दी। कपड़े भी मैंने एक में भर दिए हैं, इतने सारे कपड़े आ गए और पाँच चार balnket एक ऑर्गेनाइज़र में बनाया है। ये एक खाली मैंने रखा है। वो आप देख सकते हैं कि सारे ऑर्गेनाइज़र कितने बड़े लग रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने बहुत सारे कपड़े भरे हुए हैं। ये जो ऑर्गेनाइज़र ऑलरेडी मैंने आपको सिखाया वो पूरा का पूरा ही ऐसे रख दिया। तो ये इतना लंबा इतना बड़ा है, आप कहीं से कहीं पे भी रख सकती हैं। तो जो ज़्यादा कपड़े हैं वो भी रख सकती हैं। ये अब मैं आपको इसमें balnket भराया है, रखा सॉरी रखा है वो दिखाती हूँ। तो आप बड़े से बड़े balnket भी इसके अंदर रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे चार balnket रखे हुए हैं, जगह अभी भी है, आप छोटा बड़ी चीज़ रख सकते हैं और ट्रैवलिंग में भी यूज़ कर सकती हैं। ये देखिए सारे ऑर्गेनाइज़र एक साथ रेडी हो चुके हैं और बड़े कितने हैं, ऐसे मार्केट में मिलेंगे ही नहीं, मिलेंगे तो बहुत महंगे होंगे और टिकाऊ नहीं होंगे। तो घर पे आप साड़ी से बना सकती हैं, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चलो हम मिलते हैं ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।